हेलो मेरे Class 11 के दोस्तों, आपके Political Science सिलेबस के फर्स्ट पार्ट के सारे वीडियोस बन चुके हैं, आप इनको देखते रहना, इससे आपको बहुत मदद पहुंचेगा। और जो हमारे सेकंड पार्ट है उसमें पिछले हफ्ते हमने आपको बताया था एग्जीक्यूटिव या कार्यपालिका, आज हम देखेंगे LEGISLATURE या विधायिका। विधायिका यानी कि एक संस्था जो सरकार के बारे नीतिगत निर्णय लेती है और नियमों और कायदों के बारे तय करती है। कैसे करती है, चलो देखते हैं। केंद्र में विधायिका के दो सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा। और भारत में छह राज्य ऐसे हैं जिसमें दो सदन हैं, विधानसभा और विधान परिषद। ये छह राज्य हैं आंध्र प्रदेश, बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश। बाकी राज्यों में केवल विधानसभा है। तो जहाँ दो सदन है उसको हम कहते हैं बाई कैमरल LEGISLATURE या द्विसदनात्मक विधायिका। आप सोच रहे होंगे दो सदनों की आवश्यकता है क्या? हाँ है। भारत जैसे बड़े और विविधता भरे देश के हर प्रांत, हर वर्ग को उचित प्रतिनिधित्व, प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन देने के लिए जरूरी तो है ना। और नंबर टू है, जो भी कानून बने वो परफेक्ट बनना चाहिए। इसलिए लोकसभा में लिए गए निर्णय को राज्यसभा एक और बार विचार करती है, यानी कि हर निर्णय पर दो बार अलग-अलग सदनों में डिस्कशन होता है। तो यह कानून बनते कैसे हैं, चलो देखते हैं। आप क्लास नाइन से पढ़ते हुए आ रहे हो कि हर पाँच साल संसदीय चुनाव होते हैं, विजेता दल या गुट सरकार बनाते हैं और सरकार के प्रमुख कौन है? प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री अपने साथ काम करने के लिए मंत्रिमंडल या कैबिनेट चुन, ऑफ मिनिस्टर्स चुनते हैं। हर मंत्री के पास अपना डिवीजन होता है, वो कार्यपालिका अफसरों के मदद से, अ, उसकी देखरेख करते हैं और अगर कोई बदलाव लाना हो तो उसे विधेयक या बिल के रूप में प्रस्तुत करते हैं। मंत्री परिषद इस बिल विधेयक को लोकसभा में पेश करते हैं और लोकसभा में तो जम के डिस्कशन होती है। सरकार अपना पक्ष रखती है, विपक्ष अपने बारे बताती है और जब लोकसभा में वोटिंग होती है, बहुमत से पारित होने के बाद ही ये बिल राज्यसभा पर पहुंचेगी। राज्यसभा में भी खूब डिस्कशन, उसके बाद वोटिंग और बहुमत से पारित होने पर राष्ट्रपति के पास, और राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के पश्चात ही ये बिल कानून में परिवर्तित होगा। तो बिल बनाने की प्रक्रिया को एक बार फिर से देख लो। तो कानून बनाने के अलावा संसद और क्या काम करते हैं? बहुत सारे काम हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है कि कार्यपालिका या एग्जीक्यूटिव पर नियंत्रण रखना और उसका उत्तरदायित्व, अकाउंटेबिलिटी सुनिश्चित करना। कैसे करती है? हर रोज पार्लियामेंट में बहस और चर्चा, डिबेट और डिस्कशन होती है। सरकार अपने पक्ष में बोलती है और विपक्ष उसका विरोध करते हैं। तो डिबेट के बाद जो निकलता है वो एक अच्छा फैसला निकलता है। अब कानून बने या ना बने ये तो पार्लियामेंट के हाथ में है, क्योंकि अगर, अ, बहुमत नहीं मिला तो वो कानून, अ, बिल कभी कानून में परिवर्तित नहीं होगा। हर रोज एक प्रश्नकाल या क्वेश्चन आवर होता है। इस वक्त सारे सदस्य मंत्रियों को तीखे तीखे प्रश्न कर सकते हैं और मंत्रियों को उनका जवाब देना पड़ता है। एक और टाइम होता है जिसको कहते हैं ज़ीरो आवर या शून्यकाल। संसद को, सदस्य कोई भी महत्वपूर्ण विषय उठा सकते हैं, लेकिन मंत्री जवाब देने के लिए बाधित नहीं है।
एक और तरीका होता है जिसको देखो, लोकहित का अगर मामला हो जो पूरे देश के लोकहित में है तो उसके लिए आधा घंटा चर्चे का टाइम अलग से मिलेगा। और फाइनली एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, अविश्वास प्रस्ताव या नो कॉन्फिडेंस मोशन। विपक्ष अगर सरकार के या सरकार के किसी मंत्री के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन लाती है और अगर ये अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है तो प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद को इमीडिएटली रिजाइन करना होता है और नई सरकार की रचना होती है। एक और काम है संसद का विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और वो है फाइनेंशियल कंट्रोल, वित्तीय नियंत्रण। सरकार बहुत सारे काम करती है, इतने प्रोजेक्ट्स हैं सरकार के, इसके लिए धन की ज़रूरत है और सरकार यह धन इकट्ठा कैसे करती है? टैक्स के माध्यम से। लोकतंत्र में संसद सरकार द्वारा धन प्रयोग पर नियंत्रण रखती है। संसद के पास यह शक्ति है कि वह सरकार को धन उपलब्ध कराए या ना कराए। अगर सरकार कोई नए खर्च का प्रस्ताव लाए तो पहले उन्हें संसद से अनुमति लेनी पड़ती है, खूब डिस्कशन होता है। इस तरह से संसद आ, सरकार पर नियंत्रण रखती है। तो इन मेथड्स को एक बार फिर से देख लो। अब एक सवाल शायद आपके मन में आ रहा हो, क्या मंत्रिपरिषद दोनों सदनों में उत्तरदायी है? Is the cabinet accountable to both houses of parliament? मंत्रिपरिषद केवल लोकसभा को उत्तरदायी है, राज्यसभा को नहीं। इसका मतलब क्या हुआ? लोकसभा में ही अविश्वास मत लाया जाता है और इससे सरकार को हटाया जा सकता है, यानी कि लोकसभा के पास लोकसभा मंत्रिपरिषद को अपने नियंत्रण में रख सकती है। एक और चीज़ होती है संसदीय समितियाँ, पार्लियामेंट्री कमेटी। तो ये क्या काम करती है? संसद के अधिवेशन का सीमित समय होता है, ये तो आप जानते ही हो, कुछ कुछ हफ्तों के लिए संसद अधिवेशन में रहते हैं और समितियों ने संसद का बहुत सारा कार्यभार ले लिया है। फॉर एग्जाम्पल, कानून बनाने के लिए उस विषय पर वो गहन अध्ययन करते हैं। किसी भी बिल को पास होने से पहले पूरी संसदीय कमेटी उस पर अध्ययन करेगी और समिति द्वारा प्रस्तुत बिल या विधेयक पर बहुत ज़्यादा बदलाव नहीं होता है, इसका जल्दी जल्दी मंजूरी मिल ही जाता है। विभिन्न मंत्रालयों के अनुदान मांग का भी अध्ययन करते हैं, उनके वो क्या खर्च कर रहे हैं उसकी भी जांच करते हैं और वेरी इंपॉर्टेंट, भ्रष्टाचार के मामलों में पड़ताल होती है। तो ऐसे जो स्थायी कमिटीज़ हैं, स्टैंडिंग कमिटीज़ हैं, ऐसे 24 विभाग संबंधित स्थायी committee, department related standing committees 24 हैं। ये समितियां विभिन्न विभागों के कार्य, बजट, खर्चे और बिल्स की देखरेख करते हैं। इसके अलावा है जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी, संयुक्त संसदीय समिति। ये हर वक्त स्टैंडिंग कमेटी नहीं है, ज़रूरत से इसको बनाया जाता है। किसी विधेयक पर चर्चा करना हो या वित्तीय अनियमितता के जांच के लिए इनका गठन होता है, फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज़ के लिए या joint discussion on propose bill. तो एक बार फिर से देख लो संसदीय समितियाँ किस प्रकार की होती हैं।
अब एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न, संसद स्वयं को कैसे नियंत्रित करती है? सरकार को तो करती है, पर स्वयं को कैसे? आप तो जानते ही हो, संसद के सदनों में चर्चा और बहस होती है, सारे जरूरी काम को अंजाम इसी से दिया जाता है। अब चर्चा बहस का मतलब तो ये नहीं है ना कि किसी तरह करो, एक सुनो सुनियमित तरीके से होना चाहिए। संविधान में इसके लिए प्रावधान है। क्या प्रावधान है? कि सदन के अध्यक्ष सबसे ऊपर वाले अधिकारी हैं, उनके निगरानी में ही सदन के कामकाज होंगे। लोकसभा में है स्पीकर और राज्यसभा में है चेयरमैन। ये बिल पे डिस्कशन कराते हैं, वोटिंग करवाते हैं और ज़रूरत पड़े तो अधिवेशन को स्थगित भी कर सकते हैं। आपने इसका नाम सुना है, दल बदल निरोधक कानून? नहीं सुना है तो सुन समझ लो। अगर एक सदस्य किसी भी पार्टी के चिन्ह से चुनाव जीतते हैं, लेकिन कुछ समय बाद वो अपनी पार्टी बदल लेते हैं, तो उनकी संसद की सदस्यता वहीं रद्द हो जाती है। और इसको डिसाइड करेगा कौन? सदन के अध्यक्ष, लोकसभा के स्पीकर, राज्यसभा के चेयरमैन, वो इसका अंतिम निर्णय लेंगे। तो कुल मिलाकर हमने विधायिका के बारे में पांच चीज़ें देखी हैं। इसको जरा सा फिर से देख लो। जैसा हम हमेशा आपसे कहते हैं, एक बार वीडियो देखो फिर चैप्टर पढ़ो, पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा, पूरा चैप्टर आपका क्लियर हो जाएगा। अपने शब्दों में लिखो, ए प्लस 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 मिलेगा आपको। Thanks for watching. KseKoshish.